दोस्तों, वो मामूली सी देहाती औरत बेंगलोर जैसी स्मार्ट सिटी में पढ़ी लिखी धनवान पर लाचार और बेबस महिलाओं को टारगेट करती, जो हर जगह से नाउम्मीद होकर भगवान के मंदिर में गुहार लगाकर अपनी परेशानी दूर करने की उम्मीद से भगवान की शरण में जाती थी। उन बेबस मासूम औरतों से पहचान बढ़ाकर उनके दुख से दुखी होने का ढोंग करती, फिर मंदिर में जाकर मर्डर करती थी। उसने वास्तव में कितने कत्ल किए उसे खुद भी याद नहीं। पुलिस आज भी उन लाशों को ढूंढ रही है जिन्हें उसने अपना शिकार बनाया था। वह ऐसी चैन किलर थी जिसने अपना पहला कत्ल करके छह सालों तक खामोश बैठी रही। वह ऐसी बहरूपिया थी जिसे अपनी शक्ल सूरत बदलने में महारत हासिल थी। यह फिल्मी सी लगने वाली एक सच्ची कहानी है कर्नाटक की एक मामूली महिला की, जिसके लालच और सपनों ने उसे क्राइम की दुनिया में खास चेहरा बना दिया, जिसके लिए अदालत फांसी के फंदे से कम सजा पर राजी ही नहीं थी। दोस्तों, ऐसे कौन से सबूत मिले जिनके कारण अदालत को कहना पड़ा ऐसी कोल्ड ब्लड मर्डरर हिंदुस्तान के इतिहास में अभी तक तो किसी ने नहीं देखा। नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त R D Patel real great India में आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, अगर आपने अभी तक Real Great India को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारा आपसे विनम्र अनुरोध है कि थोड़ा सा प्यार दिखाते हुए अपने इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। दोस्तों, उस महिला चैन किलर का नाम था kd kempamma और उसके गुनाहों तक पहुंचने के पहले उसकी शुरुआती लाइफ में झांकना बेहद जरूरी है। दोस्तों, kd kempamma का जन्म 1970 में कर्नाटक के कगलीपुरा गांव में एक बेहद गरीब परिवार में हुआ था। छोटी छोटी जरूरतें भी पूरी करने में इनके परिवार को भारी जद्दोजहद करनी पड़ती थी। ऐसे हालातों में पलकर कंपम्मा बड़ी हो रही थी, लेकिन छोटी उम्र में ही उसने अपने जहन में बड़े बड़े सपने पाल रखे थे। फिल्मों की शौकीन कंपम्मा अपने आप को किसी हीरोइन जैसा बनाने का ख्वाब संजोए बैठी थी, लेकिन गांव में इन सपनों तक पहुंचने का उसे कोई रास्ता नजर नहीं आता था, क्योंकि उसके घर गांव के आसपास भी कोई संपन्न लोग नहीं रहते थे। रहते थे तो बस गरीबी और गरीब लोग, बाकी वह सोते जागते सिर्फ ख्वाब ही देख सकती थी। माँ बाप ने छोटी उम्र में ही अपने लेबल का लड़का तलाश कर उसकी शादी कर दी। ससुराल में भी वह खोई खोई ललचाई सी रहती, क्योंकि ससुराल में भी गरीबी ही थी। उसका पति दर्जीगिरी का काम करता था, जिससे परिवार का सिर्फ पेट भरा जा सकता था। जल्द ही वह तीन बच्चों की मां भी बन गई तथा बच्चों की परवरिश में दिन गुजारने लगी। गांव की बोझिल लाइफ से परेशान मन में जरा भी शांति नहीं थी। उसने अपने पति को समझाया और गांव से दूर शहरी इलाके में एक रईस घर में घरेलू नौकरानी का काम करने लगी। उस मालदार घर में पहुंचकर जैसे उसके सपनों को पर लग गए, क्योंकि उस घर में तो पैसों की नदी ही बह रही थी। उस घर के रहन सहन और शान शौकत ने उसे बेचैन कर दिया और इसी क्रम में उसने उस घर के छोटे छोटे कीमती सामानों पर अपना हाथ साफ करना शुरू कर दिया। इसी दौरान अमीरों के यहाँ काम करते हुए उसके सातिराना अशांत दिमाग को एक तरकीब सूझी। उसने अपनी गरीब बस्ती में गरीब लोगों और गरीब औरतों को बहला फुसला कर, झांसा देकर बड़े बड़े सपने दिखाकर छोटी छोटी रकम जमा कराकर सपने बेचने का काम शुरू कर दिया। उसने बहुत जल्द ही एक मोटी रकम इकट्ठा तो कर ली, पर जल्द ही उसकी चिटफंड कंपनी दिवालिया होकर गायब ही हो गई। उसका जबरदस्त नुकसान हो गया और उसकी सारी जमा पूंजी जो उसने इकट्ठा किया था, यहाँ तक कि उसके दर्जी पति ने जो पैसे बचा रखे थे वो भी सब स्वाहा हो गए। साथ ही एक चोरी के मामले में उसे जेल भी जाना पड़ा। साल उन्नीस में जब वह जेल से छूटकर अपने घर लौटी तो उसके पति से उसका जबरदस्त झगड़ा हुआ। साथ ही उसकी कार्य प्रणाली और विचारों से तंग आकर उसके दर्जी पति ने उसे घर से ही निकाल दिया। अब तो वह बेघर हो चुकी थी, फिर भी उसने लोगों को झांसा देकर पैसे ऐंठने का मन बना लिया, क्योंकि उसने चिट फंड में काम करते हुए झांसा देना और सपने बेचना तो अच्छी तरह सीख ही लिया था। उसने अपना हुलिया चेंज किया और अमीर तथा संभ्रांत महिला बनकर शहर की ओर निकल पड़ी एक शिकार की तलाश में। और इसी दौरान kempamma ने अपनी लाइफ का सबसे बड़ा गुनाह किया, जब उसने 30-32 साल की एक अमीर महिला को अपना शिकार बनाया। कई दिनों के प्रयास के बाद kempamma उस अमीर महिला ममता राजन को अपने आईने में उतारने तक कामयाब हो गई तथा उसे गहने जेवरों से सज धज कर नई साड़ी के साथ पुत्र प्राप्ति पूजा अनुष्ठान के लिए एक मंदिर में बुलाया। मंदिर के सुनसान एरिया में ले जाकर 19 अक्टूबर साल 1999 के दिन शांति से अनुष्ठान कराया तथा प्रसाद खिलाकर हत्या कर दी। सारे गहने और नकदी लूटकर फरार हो गई। इस हत्या को kempamma ने बेंगलोर के बाहरी छोर के एक मंदिर में अंजाम दिया था। पुलिस को जब लाश मिली तो परीक्षण से पता चला कि हत्या साइनाइड खिलाकर की गई है। हत्या की इस वारदात के बाद kempamma रहस्यमयी तरीके से अपनी पहचान बदलकर अगले सात सालों तक गुमनाम होकर रहती रही। इन सात सालों में उसने क्या किया, कहाँ रही, किसी को कुछ पता नहीं हो पाया। अब kempamma साल 2006 में फिर सक्रिय हो गई। साल 2006 में एक गेस्ट हाउस के एक कमरे में नागमणि नाम की एक बेऔलाद धनाढ्य महिला की लाश पुलिस को मिली। पड़ताल के बाद पुलिस को जानकारी हुई कि नागमणि नाम की ये बेऔलाद रईस महिला कपड़े, गहनों आदि से सज धज कर गेस्ट हाउस में किसी बहुत ही संभ्रांत महिला जय अम्मा से मिलने आई थी। फिर कहीं मंदिर में पुत्र प्राप्ति की पूजा अनुष्ठान करने का प्रोग्राम फिक्स था। शव परीक्षण से पता चला कि इस महिला को भी साइनाइड देकर ही मारा गया था। पुलिस के हिसाब से वो जयम्मा कोई और नहीं, कंपम्मा ही थी और नागमणि उसी का शिकार बन गई थी। लेकिन इस कत्ल के बाद जैसे कत्लों की झड़ी सी लग गई, ताबड़तोड़ छह कत्ल, वो भी जानी मानी धनवान महिलाओं के, सिर्फ सात माह के अंदर ही। तथा अदालत में पेश किए गए रिकॉर्ड के अनुसार सभी छह के छह कत्ल साइनाइड देकर ही किए गए थे। पुलिस ने सारे सबूत इकट्ठा किए। पुलिस को जिन छह महिलाओं की तथा पहले ममता राजन की कुल सात लाशें मिली, वो सभी साइनाइड द्वारा ही मारी गई थी। सारे सबूत मिलने पर यह सिद्ध होता था कि सारी हत्याएं सिर्फ लूटपाट के इरादे से की गई हैं। पहली औरत ममता राजन, दूसरी नागमणि, तीसरी बावन साल की एलिजाबेथ, जो अपनी तीन महीने से लापता पोती के मिलने की दुआ करने मंदिर आती थी। चौथी औरत यशोदमा थी, वो अपने बेटे की शादी की मन्नत मांगने मंदिरों में जाती थी। पांचवी औरत साठ साल की बूढ़ी मुनियम्मा थी, जो अस्थमा की बीमारी से निजात पाने मंदिरों में जाया करती थी। छठवीं औरत का नाम पिनामा था, जो ऐसे ही किसी काम की मन्नत मांगने मंदिरों में जाया करती थी। सातवीं औरत रेणुका नाम की इसका शिकार बनी थी, जिसका पति विदेश में रहता था। इसी तरह अनेकों कत्ल बेंगलुरु जैसी स्मार्ट सिटी में होते रहे, पर पुलिस लगातार नाकाम होती रही। पुलिस की जद्दोजहद चलती रही, कत्ल बराबर होते रहे। फिर कई वर्षों के बाद साल 2012 में एक मुखबिर की सूचना के आधार पर एक जौहरी की दुकान में kd kempamma को लूटपाट के ढेर सारे जेवर बेचते हुए रंगे हाथों पुलिस ने पकड़ा। वो जौहरी कंपम्मा का पुराना जाना पहचाना खरीदार था। पता हुआ कि ऐसे ही किसी के द्वारा कंपम्मा को पोटेशियम साइनाइड मुहैया होता था। शुरू में तो कंपम्मा ने पुलिस को बहुत गुमराह किया, लेकिन पुलिस की सख्ती के बाद जब कंपम्मा ने अपना मुंह खोला तो पुलिस वाले भी भौचक्के हो गए। कंपम्मा से मिले सुरागों को देखते हुए सात कत्लों के सबूत तो पुलिस ने इकट्ठा कर लिए, लेकिन पुलिस चाह कर भी ये पता कभी नहीं कर पाई कि कंपम्मा ने और कितनों को लूट कर इस नासवान संसार से निपटाया है। अदालत में ये कंपम्मा का केस cyanide Mallika के नाम से चलाया गया। तभी से kd kempamma का नाम Cyanide Mallika पड़ गया। अदालत में सबूतों के आधार पर कंपम्मा को चैन किलर मानते हुए सजाए मौत यानी फांसी देने का फैसला किया। अदालत ने माना कि ऐसे कोल्ड ब्लडेड मर्डरर को समाज में खुला छोड़ना समाज के साथ घातक विश्वासघात होगा। कंपम्मा ने अपने गुनाह कबूल करते हुए कहा कि उसे अपने किए इन गुनाहों से कोई पछतावा नहीं है। फिल्मों की दीवानी अदाकारों जैसी ज़िंदगी जीने का सपना देखने वाली हीरोइन तो नहीं, पर उसकी कहानी पर Cyanide Mallika जैसी कई फ़िल्में ज़रूर बन गईं। इन असहाय और निराश औरतों को लूटकर हत्या करके सिर्फ़ अपनी लाइफ स्टाइल चेंज करने के लिए बस। दोस्तों, इस कृत्य को आप किस नज़र से देखते हैं? अपनी राय comment बॉक्स में ज़रूर लिखें। अगर आपका प्यार इसी तरह हमें मिलता रहा तो आगे फिर मिलते हैं एक ऐसी ही मिस्टीरियस सत्य घटना लेकर। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद दोस्तों। Thanks for watching this video.